हाई एब्रवान इसमी अंजली वर्मा यूर केमिस्ट्री एजुकेटर और वेल्कम तो आर चानल आज की इस वीडियो में हम लोग हमारा फर्स टॉपिक करने वाले हैं और थर्ड चाप्टर अफ क्लास नाइन्थ केमिस्ट्री आटम्स और मॉलेक्यूस तो स्टार्ट करते है और स्टार्ट करने से पहले मैं आप लोगों को एक चीज़ बता देती हूँ कि अगर आप क्लास टेंथ में हो या आपके कोई भी फ्रेंज हैं सीनियर्स हैं जो क्लास टेंथ में हैं जो कि अभी बोर्ड एक्जाम देने वाले हैं तो उन लोगों के लिए हमने दो बाच्च लॉंच कर दिये हैं एक है निपॉर्ड बैच और दूसरा है हमारे पास प्रगति बाच निपॉर्ड बैच का प्राइस सिर्फ 599 है और यह भी काफी डिक्रीज हो जाता है जब आप य916 कोड यूज करते हूँ अप्रॉक्सिमेटली सिर्फ 585 रुपीज ही आपको पे करने पड़ेंगे we have a lot of features हम काफी सारे sample papers worksheets lectures यहां पर ले रहे हैं handwritten notes भी प्रोवाइट कर रहे हैं तो अगर कोई भी निपॉर्ड बैच का पार होना चाहता है आप लोगों को चले जाना है और इन बैचेज में आप लोग easily enroll कर सकते हों similarly यह भी काफी आपको reduce हो जाएगा price काफी कम आपको पढ़ जाएगा 17% का फिलहाल off चल रहा है तो य916 कोड आप लोग definitely apply कर सकते हो ठीक है चलो start करते हैं आज का हमारा जो topic है आज हम law of chemical combinations देखें हमारे laws है दो laws हैं दोनों ही laws काफी जादा important है बहुत ही simple है देखो सबसे पहला law क्या है law of conservation of mass ठीक है mass conserved रहता है बस यह law इतना ही बताता है देखो नाम क्या है law of conservation of mass तो यह क्या बताएगा कि mass जो है जो total mass है वो यहाँ पर conserved रहता है ठीक है तो यहाँ पर देखो statement according to the law of conservation of mass mass जो है यह हम कहें matter है that can neither be created ना हम उसको create कर सकते हैं ना ही हम उसको destroy कर सकते हैं ठीक है तो यहाँ पर यही यह law state करता है so अगर कोई भी reaction हो रही है ठीक है before the reaction जो भी total mass था वो mass after the reaction के equal ही आना चाहिए ठीक है तब ही तो जो हमारा total mass है वो conserved रहेगा so matter और mass के neither be created nor destroyed in a chemical reaction यह जो हमारा mass है वो conserved रहना चाहिए ठीक है तो जो reactants है यानि कि before the reaction उनका जो total mass है that should be equal to the mass of the products यानि कि after the reaction जो भी substances form हो रहे है ठीक है तो clear हो गया देखो यहाँ पर हमारे पास एक reaction है methane oxygen के साथ combine कर रही है carbon dioxide gas और पानी बना रही है ठीक है तो यहाँ पर इसका mass है 16 इसका mass है 2 into 32 क्योंकि यहाँ पर oxygen के एक molecule का mass कितना होता है 32 तो 2 into 32 कितना आ जाएगा यहाँ पर 64 चीक है co2 का है 44 और यहाँ पर पानी का होता है 18 दो इसके molecules है so 2 into 18 हम कर देंगे तो यहाँ पर individually अगर आप देखो तो यहाँ पर अलग-अलग masses है सबकी है ना बट जब हमने क्या करा total after the reaction का और total before the reaction का यानि कि जितने reactants है उन सबका total जितने products है उन सबका total तो वो आपस में क्या रहे हैं बिल्कुल से यहाँ भी 80 gram था mass और यहाँ पर भी 80 gram ही है ठीक है तो यहाँ पर which means जो atoms है वो rearrange हो रहे हैं किसी ना किसी तरीके से बट जो total number of atoms होंगे हर एक element के वो before और after the reaction सेम रहेंगे ठीक है next class में class 10 में हम लोग proper balancing पढ़ते हैं जहाँ पर हम एक reaction को balance ही करना होता है मतलब जो total number of atoms है before and after the reaction उनको हमको बिल्कुल equal लाना होता है जैसे यहाँ पर इस reaction को देखो 4 hydrogen है यहाँ पर भी 4 hydrogen है ठीक है before and after same है एक carbon है एक carbon है oxygen कितने है 4 यहाँ भी 2 प्लस 2 4 है तो which means यह reaction balanced है बट अगर मैं इसको ऐसे लिख दूँ CH4 plus O2 CO2 plus H2O अब यह balanced नहीं है देखो 2 oxygen है बट यहाँ पर 3 है तो क्या यह balanced है बिल्कुल नहीं इस case में अगर आप calculate करोगे तो जो total mass है वो before or after same नहीं आएगा before or after same कब आएगा जब हमारी जो reaction है वो balanced होगी इसको हम एक balanced equation कहते हैं और यह skeletal equation है because this is not balanced clear चलिए तो I hope यह जो law है law of conservation of mass आपको समझ में आ गया होगा second law पर हम लोग बढ़ते हैं which is law of constant proportions this is also very simple नाम से याद करो constant यानि की कहीं न कहीं same proportion यानि की जो हमारा ratio होता है ठीक है तो यह जो हमारा law है यह एक particular compound के लिए दिया गया है यह law क्या state करता है कि compound में जो भी हमारे atoms हैं of different elements ठीक है वो एक fixed या हम कहें definite ratio में ही combine करते हैं यह ratio कभी भी change नहीं होगा ठीक है जैसे की देखो hydrogen और oxygen प्रेजेंट रहते हैं किसमें पानी में H2 में अब यहाँ पर अगर मैं क्या निकालू hydrogen और oxygen का ratio निकालू कि hydrogen का कितना यहाँ पर मास है और oxygen का कितना मास है ठीक है यहाँ पर विकिस आटम की बात हो रही है तो हम H ratio O लिख देते हैं ठीक है विकिस हम atoms की बात कर रहे हैं H2O2 जब लिखेंगे तो वह पूरा एक molecule होगा यहाँ पर atom की बात कर रहे हैं तो मैंने इसलिए H और O ही लिखा है ठीक है अब यहाँ पर देखो अगर हम hydrogen की बात करें तो by mass hydrogen कितना present है 2 into 1 क्योंकि एक atom का मास होता है 1 दो atoms है 2 into 1 ठीक है रेशियो oxygen का एक ही atom है एक atom का मास कितना होता है 16 कितना हो गया 2 ratio 16 यह cancel हो जाएगा क्योंकि आपको पता है 2 upon 16 ऐसे करके fraction में लिख सकते हैं तो 1 by 8 which means 1 ratio 8 तो अगर हम H2O पानी के molecule की बात करें तो इसमें hydrogen और oxygen दो अलग-अलग atoms है यह जो atoms हैं यह जो elements हैं यह एक fixed ratio में present है by mass ठीक है अभी हम जिस ratio की बात कर रहे हैं वो by mass है by volume भी होता है वो हम बात में देखेंगे अभी हम by mass बात कर रहे हैं तो by mass जो हमारे elements है वो एक fixed ratio में present है which is 1 ratio 8 यह ratio अगर change हो गया 1 ratio 9 1 ratio 10 2 ratio 9 उस case में जो हमारे पास H2O है वो form नहीं होगा तो यह जो ratio है यह हमेशा क्या रहना चाहिए same रहना चाहिए fixed रहना चाहिए constant रहना चाहिए ठीक है a pure chemical compound containing the same elements combined together in a fixed proportion यानि कि fixed ratio by mass is given by the law of definite proportions for example if we take water from a river or from an ocean both have oxygen and hydrogen in the same proportion आप पानी कहीं से भी ले रहे हो चाहे ocean से ले रहे हो rain water है आप well से निकाल के ला रहे हो या नाली का ही पानी क्यों ना हो वो जो पानी का formula है वो H2O ही रहेगा और इसमें hydrogen और oxygen जो है वो एक fixed ratio by mass में ही combined रहेंगे जो की 1 ratio 8 है चिक है तो यह law क्या स्टेट करता है this law states that any compound it can be derived from any source whatever the source be the elements they remain combined in a particular fixed ratio only this ratio this fixed ratio does not change very simple अब देखो यहां पर देख लेते हैं हम यहां पर H2O2 यह combine कर रहे हैं H2O बना रहे हैं और यहां पर हम कोई भी नया क्योंना reaction कर रहे हूं जो हमारे पास mass है वो सेम रहेगा 1 ratio 8 इसको मैंने बेटर तरीके से आपको यहां पर explain कर दिया कि आप ratio कैसे निकालोगे यहां पर बस वही है यह इन्होंने पूरी reaction करके दिखा दिया कि hydrogen और oxygen combine कर रहे हैं H2O बना रहे हैं तो इस case में इन्होंने molecule के terms में show करा है कि कैसे combination हो रहा है और हमने यहां पर atoms के form में देखा है ठीक है चलो next आ जाते हैं इसी law को हम प्राउस law भी कहते हैं तो चाहे exam में law of chemical combination में law of constant proportion पूछा जा रहा है या फिर प्राउस law पूछा जा रहा है you have to mention this only ठीक है the elements are present in chemical compounds in a pre-determined mass ratio pre-determined कहे दो fixed कहे दो constant कहे दो it's all the same thing ठीक है the law of constant proportions is this the law of constant proportions is also known as the प्राउस law या फिर इसको law of definite proportion भी कहते है definite है मतलब fixed obviously constant है वो same है कुछ भी कह सकते हो कोई भी terminology हो ultimately मतरब यही होना चाहिए कि fixed ratio present रहेगा by mass किसी भी एक particular color compound में उन elements का ठीक है और यह example मैंने बता दिया है hydrogen और oxygen जो है एक fixed ratio में ही present रहेंगे ठीक है यहां पर आचल में पहले hydrogen लिखा होना चाहिए पहले इन्होंने oxygen लिख दिया है यहां पर से थोड़ा गलत interpretation भी हो सकता है कि oxygen का एक पार्ट है और hydrogen का आठ नहीं जबकि हमें पता है hydrogen का जो है important और बहुत simple है so Dalton ने क्या कहा था कि जो भी हमारे पास matter होता है वो बहुत ही छोटे-छोटे tiny particles tiny blocks से मिलके बना होता है जिनको हम atoms कहते हैं और यह further indivisible होते हैं इनको हम और divide नहीं कर सकते हैं और यह indestructible है इनको हम destroy भी नहीं कर सकते हैं so according to Dalton's atomic theory atoms which are indestructible destroy नहीं कर सकते हैं और यह indivisible है further और चीजों में divide नहीं हो सकते हैं यह बिलकुल हमारे कह सकते हैं fundamentals है fundamental या फिर हम कहें building block है ठीक है सबसे छोटा जो पार्ट है matter का वो atom ही है यह नहीं होने कहा building blocks make up all the substances कोई भी substance की हम बात करें किसी भी matter की बात करें तो उनमें जो सबसे छोटा उनका building block है वो क्या है atom है unlike other substances which have atoms of different sizes and weights and elements atoms have all the same size and mass अब आपको लग रहा होगा कि थोड़ी complicated सी line है बट बिल्कुल नहीं है इसका simple सा मतलब क्या है कि अगर मैं कोई भी पर्टिक्लर element ले रही हूं element जैसे कि sodium aluminium zinc कोई सब यह element आप ले सकते हो ठीक है even oxygen hydrogen कोई अब मुझे एक चीज बिताओ क्या इस आटम का मास अलग होगा इस आटम का मास अलग होगा यह सेम होगे obviously आपका answer होगा कि यह sodium ही है तो इनका mass क्या होगा same इनका size क्या होगा same so this is what this line is telling कि एक element के किसी भी एक particular element के आप कितने भी अलग-अलग atoms ले लो उनका जो size है उनका जो mass है वो हमेशा same आएगा अब इनके कुछ drawbacks भी होते हैं क्योंकि हम बाद में क्या पढ़ते हैं isotopes पढ़ते हैं, isobars पढ़ते हैं तो वहाँ पर इनका थोड़ा सा drawback भी आता है बट वो हम बाद में discuss करेंगे अभी इनकी जो theory थी, जो चीजें इन होने कही थी वो हम समझ लेते हैं कि एक जो element है उस element के अगर मैं अलग-अलग atoms ले रही हूँ तो in that case size और mass के रहेगा same बट हाँ, अगर अलग-अलग element हो जाए जैसे ये sodium है element, ये aluminium है element इन दोनों का जो size है, जो mass है वो क्या होगा different होगा obviously तो ये चीज इन्होंने कही, ठीक है? चलिए अब हम proper points में देख लेते हैं जो भी इनके postulates थे तो सबसे पहला तो हमने देखी लिया है कि जो matter है, वो indivisible particles से मिलके बना है, जिनको हम atoms बोलते हैं ठीक है? और ये हमारे क्या है? building blocks हैं किसी भी particular substance या किसी भी particular matter के ठीक है? चलिए सेम है, this can also be stated as all the atoms of an element have identical mass और chemical properties और उनका size अभी हमने जस्ट देखा और जो अलग-अलग elements के atoms हैं उनका अलग-अलग mass होना चाहिए, अलग-अलग size होना चाहिए और अलग-अलग chemical properties होनी चाहिए ये सेम वही चीज है जो अभी हमने यहाँ पर discuss करी, ठीक है? चलो, atoms of different elements combine in fixed ratios हमने पहले ही देख लिया है law of chemical combination के जो law of constant proportion वाला हमारा law था या part था उसमें हम already देख चुके है यही वाली line और यही line हमें डालटन की atomic theory भी बताती है कि जो atoms हैं अलग-अलग elements के वो एक fixed ratio में combine करते हैं एक compound में जैसे hydrogen और oxygen दो अलग elements है, पानी जब यह बना रहे हैं तो उसमें एक fixed ratio में ही combine हो रहे हैं, ठीक है? atoms के neither be created nor destroyed, again यह पहला law हो गया law of conservation of mass कि atoms को ना ही आप create कर सकते हो, ना ही आप destroy कर सकते हो, जब हमारी कोई भी chemical reaction होती है, तो वहाँ जो भी हमारे atoms या उनमे rearrangement होता है, जिसकी वज़े से नए products बनते हैं, नए substances बनते हैं, बट जो total number of atoms होते हैं, हर एक element के वो before और after the reaction same रहते हैं, ठीक है? formation of new products, या फिर हम compounds भी कहा सकते हैं, उनको substances भी कहा सकते हैं, they result from the rearrangement of the existing atoms, जो कि हमारे reactants वाले side पर हैं, ठीक है? in a chemical reaction, clear? चलिए तो यहाँ पर देख लो, हमारे पास यह है 16 mass units, यह है 2 mass units, यहाँ पर total कितना आया, before the reaction 18, after the reaction भी कितना आया, 18, ठीक है? तो इस तरीके से हमको यह चीज़ देखनी हैं जैसे हम, H2O plus O2 वाला देख रहे थे, कि यह जब react कर रहे हैं, combine कर रहे हैं तो H2O बन रहा है, है न? तो यहाँ पर भी, जब आप before the reaction, total mass निकालोगे और after the reaction, total mass निकालोगे, तो वो हमेशा ही same आना चाहिए, और यह हमने अभी first वाले law में भी देख लिया था, clear? चलिए, आगे बढ़ते हैं अब आगे क्या point है? the relative number and kinds of atoms are constant in a given compound, ठीक है? जो relative number है, कि कितने हमारे पास atoms present रहेंगे एक particular compound में जैसे H2O है, अगर पानी है तो दो hydrogen होंगे और एक oxygen होगा, अगर मान लो oxygen होगे, तो फिर ये पानी नहीं रहेगा फिर ये अलग compound होगा, तो अगर मैं एक particular compound की ही बात कर रही हूँ, तो जो number of atoms हैं हर एक element के, या kind of atom है, वो क्या रहेगा, constant वो same रहेगा, ठीक है? तो हमने यहाँ पर अच्छे से Dalton's के atomic theory देख ली है अब यहाँ पर जो भी NCRT के questions हैं, उनको देख लेते हैं जल्दी से quickly, तो पहला question देखो NCRT index exercise का है, एक reaction है, जिस में 5.3 gram sodium carbonate है, react कर रहा है 6 gram of acetic acid के साथ, तो reaction यहाँ पर लिखी है, इसको हम proper symbols के form में लिख देते है, sodium carbonate क्या होता है, Na2CO3, acetic acid क्या होता है, CH3COOH, ठीक है, sodium acetate है, तो यह होता है, इसके अलावा carbon dioxide और पानी, अब मैंने क्या कहा था, reaction को balance करना भी जरूरी है, तो reaction को मैं balance कर लेती हूं, तो यहाँ पर देखो, 2 sodium है न, तो यहाँ पर भी 2 आ जाएगा, फिर, यह पूरे के भी 2 हो चुके हैं, यहाँ पर पार, तो यहाँ पर भी हम 2 लिख दिनगे, this reaction is balanced, अब जो balancing है, वो फिलहाल आपके syllabus में है नहीं, वो class 10th में है, तो इसलिए अगर आप इसको नहीं समझ पा रहे हो, that is just fine, but यह reaction यहाँ पर होगी, मैंने आपको बता दिया, यहाँ पर आपको जादा कुछ नहीं करना है, अगर आप यह reaction नहीं भी लिखोगे, तभी भी चलेगा, ठीक है, so this is not very important, आप सिर्फ यहाँ पर से भी answer कर सकते हो, अगर यह नहीं लिखोगे, तभी भी चलेगा, समझ में आया, क्यूंच चलेगा, मैं बताती हूँ, क्यूंकि यहाँ पर सिर्फ आपको calculation करके दिखाना है, देखो, sodium carbonate का 5.3 gram है, ठीक है, और acetic acid का कितना given है, 6 gram, so अगर मैं reactants की बात करूँ है, so total mass of reactants कैसे आएगा, when I will add both of these, उसके बात देखो, products क्या है, तीन products है, sodium acetate, CO2 and H2O, यानि की water, तो यह तीन क्या है, products, अब मैं क्या करूँगी, products का total mass निकालूँगी, तो क्या given है, आपर देखो, products were 2.2 gram of CO2, ठीक है, तो 2.2 gram CO2 का हो गया, plus 8, 0.9 water भी है, और 8.2 gram है, sodium acetate, we have to show that these observations are in agreement with the law of conservation of mass, है न, हमें law of conservation of mass को क्या करना है, satisfy कराना है, कि before or after the reaction, जो total mass है, वो same आना चाहिए, तो बस क्या करोगे, before the reaction, यानि की reactants का total add कर लो, कितना आएगा, total aside को, 6 add कर दो, 11.3 gram हो जाएगा, ठीक है, यह before the reaction है, reactant का, after the reaction, product का total निकालो, कितना आएगा, देखो, 8.2, 0.9, 2.2, ठीक है, 9, 10, 11, 12, 13, 8, 9, 10, 11, कितना आगया, देखो, यहाँ भी, 11.3 gram, तो before the reaction, after the reaction, जो total mass है, वो same आ रहा है, which means, जो total mass है, वो conserved रहता है, तो बस हमने proof कर दिया, कि this is an agreement, or in accordance with the law of conservation of mass, चलो, next question, hydrogen and oxygen, combined in the ratio of, 1 ratio 8, by mass, यह तो हमने अलड़ी देख लिया है, what mass of oxygen gas, would be required, to react completely, with 3 gram of hydrogen gas, देखो, देखो, बहुत simple है, H2O में, hydrogen और oxygen का ratio कितना है, 1 ratio 8, है न, तो 1 gram hydrogen, किसके साथ combine कर रहा है, 8 gram oxygen के साथ, hydrogen का मुझे कितना given है, 3 gram, तो यहाँ पर, इसको मैं 3 से multiply कर रही हूं, which means, तो 3 gram hydrogen के लिए, कितना चीए होगा, 3 से multiply कर दो, into 3, which means, 24 gram of oxygen gas, would be required, बस simple है, ठीक है, because ratio already given है, 1 ratio 8, तो अगर हमसे hydrogen, नहीं, hydrogen gas का already given था mass, हमें oxygen का निकालना है, तो मुझे क्या करना है, multiply करना है, अगर oxygen का given रहता, hydrogen का पूछा जाता, तो आप divide कर देते 3 से, तो बस इस तरीके से निकालना है, ठीक है, चलो, which postulate of Dalton's atomic theory, is the result of law of conservation of mass, इन्होंने भी तो यही कहा था न, कि हमारे पास before or after the reaction, जो हमारे पास total mass है, वो सेम रहना चाहिए, atoms can neither be created nor be destroyed, और यहाँ पर क्या होगा, rearrangement होगा, तो law of conservation of mass के according, यह वाला हमारा postulate है, ठीक है, चलो, उसके बाद, next question, और यह आखरी question है, which postulate of Dalton's atomic theory, can explain the law of definite proportions, तो यहाँ पर इन्होंने भी तो यही कहा था न, कि हमारे पास fixed ratio में ही, जुडने चाहिए elements, तो यह वाला जो postulate है, यह explain करता है, law of constant proportions को, ठीक है, तो यहाँ पर सारे questions, हमने कर लिये हैं, और properly law of chemical combinations को भी समझा, Dalton की atomic theory भी देखी, तो I hope यार, यह जो topic है, आपका अच्छे से clear हो गया होगा, ऐसे ही, जितने भी topics हैं, उन सब की मैं video बनाने वाली हूँ, तो definitely like कर देना, share कर देना अपने दोस्तों के साथ, and subscribe to our channel, हम लोग मिलेंगे हमारी next video में, तब तक अपना ख्याल रखना, all the very best, और next video में बिलेंगे, ठीक है, चलो, bye!